Hello friends, welcome to vibrant Varsha dot com. क्या आपके बाल झड़ रहे हैं? क्या आपको hair fall की प्रॉब्लम है? बहुत सारे लेडीज एंड जेंट्स को ये प्रॉब्लम होती है। अगर आप diet करते हो या सही ढंग से diet नहीं करते हो फिर भी ये प्रॉब्लम होती है। बहुत सारे लेडीज मुझे हमेशा मैसेज करते हैं कि हमारा hair fall बहुत हो रहा है। तो ये hair fall क्यों होता है? अगर आपके diet में प्रोटीन कम हो या और कोई डेफिशिएंसी हो तो आपका hair fall होना ही होना है। तो अगर आप diet प्रॉपरली करते हो, और ये प्रॉब्लम बहुत ज्यादा देखी जा रही है वेजिटेरियंस में। नॉन वेजिटेरियंस में होता क्या है, अंडे एंड चिकन रोज खाने से hair fall उतना नहीं होता है जितना वेजिटेरियंस के diet में होता है, क्योंकि प्रोटीन काफी मात्रा में कम होता है। तो क्या आप लेने से आपका hair fall ठीक हो सकता है? मैं ऐसी कोई चीजें आपको कहूंगी कि वो खाने से आपका hair fall कम हो जाएगा। मैं ये नहीं कहूंगी कि एकदम से रुक जाएगा। जितना hair fall ज्यादा है उतना ही ट्रीट होने के लिए, प्रॉब्लम सॉल्व होने के लिए उतना टाइम लगेगा। बहुत बार क्या होता है, लोगों को क्या लगता है कि मैंने ये खाया तो एक महीने में ही होना चाहिए। जैसे weight loss के मामले में भी होता है। बहुत सारी ladies WhatsApp diet class join करती है और उनको क्या लगता है पंद्रह बीस किलो वजन एक ही महीने में कम होना चाहिए। तो उनके लिए मेरा हमेशा एक सवाल होता है, क्या आपने पंद्रह बीस किलो वजन एक महीने में ही गेन किया था? नहीं ना, तो उतना तो टाइम दीजिए। तो सेम here, आपका hair fall एकदम से कैसे कम होगा? टाइम लगेगा। hair fall होने के कई सारे रीजंस होते हैं, जैसे स्ट्रेस है, और सबसे इम्पोर्टेंट तो यही है कि स्ट्रेस है। और बहुत सारे रीजंस होते हैं, आपका कोई मेडिकल प्रॉब्लम होगा या बहुत सारे reason, but one of the reason is proper diet ना होना या diet में प्रोटीन की कमी होना। This is one of the reason, और मैं सिर्फ उसी के बारे में बात करूंगी। तो अगर आपको ये ट्रीट करना है तो दो तरीके से आप कर सकते हो। One is internal way and second one is external way. External way आप क्या क्या कर सकते हो? आप ट्रीटमेंट कर सकते हो, जैसे कि आप हेड मसाज कर सकते हो, ऑयलिंग कर सकते हो। बट यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूंगी कोई भी बहुत ज्यादा जिसमें केमिकल्स हैं ऐसी सारी चीजें अवॉइड कीजिए। जितना हो सके उतना आप ऑर्गेनिक शैम्पूज वगैरह का इस्तेमाल कीजिए। बहुत केमिकल ओरिएंटेड शैम्पूज, मास्क वगैरह आप मत यूज कीजिए। ऑयल लगाते वक्त भी ऑर्गेनिक ही इस्तेमाल कीजिए। ये हुई एक्सटर्नल चीज है। बट यहाँ पे इंपॉर्टेंट is what internal. अगर आपका प्रॉब्लम इंटरनली सॉल्व नहीं करोगे तो आपका एक्सटर्नली भी ट्रीट नहीं होगा। तो इंटरनली प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आपने क्या लेना चाहिए? First number one is flaxseeds. Yes, flaxseeds is very important. आपने ये रोजाना खाना चाहिए। Second is melon seeds.
Third one is sesame seeds. Fourth one is बादाम। मैं हमेशा diet में बादाम लेने के लिए कहती हूँ। And the last but not the least is pumpkin seeds. ये सारी चीजें वेजिटेरियन लोगों के लिए है। ये सारे सीड्स एंड नट्स आपने क्या करना है, इसको रोस्ट करके इसका पाउडर बना के आप रख सकते हो। मैं नेक्स्ट वीडियो इसी के ऊपर बना रही हूँ, तो आप protein powder जो मैं घर पे बना रही हूँ उसका वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, तो आप इसी हिसाब से बना के रख दीजिएगा और रोजाना इसे ले लीजिए। स्लोली स्लोली आपको रोजाना लेने से आपके बालों में फर्क दिखेगा कि बाल गिरना कम हो रहे हैं। मैं यहाँ पे फिर से दोहराती हूँ, एकदम से बंद नहीं होगा, बट धीरे धीरे बालों का गिरना कम होगा। बट ये सारी चीजें वेजिटेरियन लोगों के लिए। नॉन वेजिटेरियन अगर आप हो तो रोजाना अंडे खाओ। The best is eggs. अंडे में विटामिन डी इतना है and which is very important for our hair. And protein जो है वो अंडे में बहुत पाया जाता है, इसीलिए अगर आप नॉन वेजिटेरियन है तो अंडे रोजाना खाइए। चिकन का इस्तेमाल हफ्ते में कम से कम दो से तीन दिन कीजिए, तो देखिए आपका hair fall कैसे कम होता है। तो ये सारी चीजें आप आपके diet में इंक्लूड कीजिए। और सबसे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिक हेयर ऑयल, आप कोकोनट का ऑर्गेनिक हेयर ऑयल आप यूज कीजिए। बालों में कम से कम हफ्ते में दो या तीन बार ऑयल मसाज कीजिए और देखिए आपका hair fall कम हो जाएगा। तो कैसे लगा ये वीडियो? नेक्स्ट वीडियो जो है जिसमें मैं आपको होममेड protein powder कैसे बनाते हैं, जो आपको weight loss में भी काम आएगी और hair fall कम करने में भी काम आएगी, तो उसका वीडियो आप जरूर देखिएगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिए, ताकि आप पा सकते हो मेरे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स।